अब ये खबर आ रही है दोस्तों कि ये जो फोन है दोस्तों वो चीन में 21 माई को लांच हो जाएगा इसके साथ ही हम आपको बताते हैं कि इस फोन के नाम को लेकर अभी तकाबते जाधा कोई जहन करी दोस्तों नहीं मिलिये लेकिन बात करें से एक भीज़ेश नाम से फेकर पैश किया है कुछ समय पहले ही दोस्तो लीक के जरी है इस प्रोन के प्रोमोशनल दस्फिर है साबने आई है जिनके मुताबित बात करें तो इस फोन के बेक पेनल में आपको फिंगर प्रिंट सेंसर मिलेगा और यह सिंगल यह केमरे के साथ दोस्तो अवलेबल होगा दोस्तो यहनी कि बात करें इसके color variant की तो आपको बढ़ता है कि यह company के दोस्तो black और red color में आपको यह पेश करेंगी दोस्तो company इसके साथ ही हम आपको बढ़ता ही कि इस leak के दोरा दोस्तो Samsung Galaxy S9 का light mana B version गया गया है दोस्तो तो दोस्तों इससाब जाहर होता है कि Samsung Galaxy S8 और S9 के light version जल्दी ही market में आपको देखने को मिलेंगे इसके साथ ही दोस्तों हम आपको बताते हैं कि Samsung का ये phone चीनी की certification side TINA पर दोस्तों नजर आया है हम बताते थे हैं आपको कि TINA पर लिस्ट है कि मताबिद अगर बात करें तो इस phone के अंदर आपको 18.5.9 infrared display मिलेगा इस phone के smart phone के एकर processor की बात की जाए तो इसके overclock speed होगी वो 2.2 GHz या फिर 1.9 GHz हो सकती है दोस्तों इसके साथ हम आपको बताते हैं कि इस phone के अंदर आपको 4GB RAM और 64GB का आपको storage मिल जाएगा और यह जो phone होगा दोस्तों वो Android Oreo पर run करेगा और दोस्तों कर बात करें इसके camera के बारे में हम आपको बताते हैं कि इसके अंदर आपको 16MP का real camera मिलेगा दोस्तों इसके साथ ही दोस्तों कर आपको पसंद आए तो प्रीज हमार वीडियो को लाइक करें शेर करें और ऐसे ही latest update के लिए आज ही हमार चैनल को सब्सक्राइब करें